आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A solenoid with an iron core and a bulb are connected to a DC source. चलिए हम कनेक्शन बनाते हैं। तो ये मेरी solenoid है और इस solenoid के साथ जो है मेरी बल्ब कनेक्टेड है। तो ये मेरा बल्ब है और ये जो पूरा सेटअप है ये एक डीसी सोर्स के साथ कनेक्टेड है। ये लीजिए मैंने एक डीसी सोर्स कनेक्ट कर दिया। तो अब क्या है, जो solenoid है उसके अंदर जो है हमने एक iron core घुसा कर रखा हुआ है। तो there is a iron core inside this solenoid. तो हमें कह रहा है how does the brightness of the bulb change when iron core is removed from the solenoid. तो iron core को जब हम रिमूव कर देंगे तो मेरी ब्राइटनेस पर क्या फ़र्क पड़ेगा हमें ये बताना है। तो सबसे पहले तो ये हमारा क्या है, ये हमारा डीसी सोर्स है। तो डीसी सोर्स में ये जो है मेरी solenoid ये क्या है, एक इंडक्टेंस है। तो एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, ये जो मेरी इंडक्टेंस है ये अपना रिएक्टेंस कितना ऑफर करेगी, XL XL is equal to omega into L. तो ओमेगा क्या होता है, ओमेगा होता है two pi frequency into L. अब देखिए डीसी सोर्स जो होती है उसकी फ्रीक्वेंसी जो है जीरो होती है। तो डीसी सोर्स की फ्रीक्वेंसी जीरो होती है, इसका मतलब जो है एक्सएल की वैल्यू जीरो के इक्वल हो गई। इसका मतलब इसमें चाहे रॉड मैं घुसाऊं या फिर ना घुसाऊं, ये जो है ये बिल्कुल स्ट्रेट पाथ देगा इस करंट को फ्लो होने के लिए। क्यों, एक्सएल अगर जीरो हो गया तो it will offer zero resistance, ये जीरो रेजिस्टेंस ऑफर करेगा। जीरो रेजिस्टेंस ऑफर करने का मतलब है ये बिल्कुल एक स्ट्रेट वायर की तरह मेरा बन गया। तो ये एक स्ट्रेट वायर मेरा बन गया। तो इसमें चाहे मैं ये जो रॉड है इसे घुसाऊं या फिर नहीं बाहर रखूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हमें क्वेश्चन ने पूछ रहा था how does the brightness of the bulb change. तो इनिशियली भी करंट आई जा रही थी और फाइनली भी करंट मेरी आ ही जाएगी। तो करंट अगर सेम रह गया तो हमारा जो ब्राइटनेस है वो चेंज नहीं करेगा। तो आंसर इसका होगा no change, no change in the brightness of the bulb.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।